जैसा कि दोस्तों मैं आप सभी को क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री के अंतर्गत यूनिट सेवन वर्ग सोलह के तत्व पढ़ा रहा हूँ और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ओजोन के भौतिक एवं रासायनिक गुणों के बारे में। इसके अलावा हम ओजोन के उपयोग के बारे में भी जानेंगे। तो कुल मिलाकर आज का वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, वीडियो को कहीं भी स्किप मत कीजिएगा। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ओजोन के भौतिक गुणों के बारे में और इनके भौतिक गुणों को हम पॉइंट वाइज डिस्कस करेंगे। तो पहला पॉइंट है, यह हल्के नीले रंग की अरुचिकर यानी कि मछली जैसी गंध वाली गैसें हैं। तो यदि हम बात करें ओजोन के गंध की, तो ओजोन का जो गंध होता है अरुचिकर होता है, यानी कि जैसे सड़ी हुई मछली महकती है, कुछ उस तरह से इसकी गंध होती है। अगला पॉइंट है, यह ठंडा करने पर पहले गहरे नीले रंग के द्रव तथा बाद में बैगनी काले ठोस में परिवर्तित हो जाती है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा कि जो ओजोन होता है द्रव अवस्था में गहरे नीले रंग का होता है, लेकिन जो ठोस अवस्था होती है वह बैंगनी काले रंग की होती है। अब यहाँ पर क्वेश्चन उठता है कि रंग बदल क्यों जाता है, तो इसका कारण है घनत्व। तो घनत्व के कारण जो रंग होता है वो बदलता है। हम सभी जानते हैं कि गैस अवस्था में जो घनत्व होता है वो कम होता है, यानी कि जो गैस के अणु होते हैं वो दूर दूर होते हैं, जिसके कारण जो ओजोन है इसका रंग गहरे नीले रंग का होता है। और ठोस अवस्था में जो घनत्व होता है वो बढ़ जाता है, यानी कि जो अणु होते हैं वो पास-पास आ जाते हैं, जिसके कारण ओजोन का जो कलर होता है वो बैगनी काला या फिर कह सकते हैं डार्क पर्पल कलर हो जाएगा। आई होप आपको बात समझ में आ गई होगी। आइए चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। यह जल में अल्प विलेय है। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि ओजोन का सूत्र होता है ओ थ्री, यह एक अध्रुवीय पदार्थ है, जबकि जो जल है वह एक ध्रुवीय पदार्थ है। और आप सभी ने पढ़ रखा है कि जो अध्रुवीय पदार्थ होते हैं वो ध्रुवीय विलायकों में अल्प विलेय होते हैं या फिर अविलेय होते हैं। चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट ये कहता है कि जो शुद्ध ओजोन है अत्यंत विस्फोटक गैस है। तो आइए इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो पिछले वीडियो में आपने देखा था कि जो ओजोन होता है वो ऑक्सीजन में परिवर्तित होता है और इस प्रक्रिया में ऊष्मा निकलती है, यानी कि यह एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। तो यहाँ पर कारण ये आता है कि ओजोन क्यों ऑक्सीजन में परिवर्तित होता है। तो हम सभी जानते हैं कि जो ओजोन है, ओजोन का स्थायित्व तो कम होता है, जबकि ऑक्सीजन का स्थायित्व तो बहुत अधिक होता है। इसलिए जो शुद्ध ओजोन है वो तुरंत ऑक्सीजन में बदलता है और उस प्रक्रिया में अत्यंत ऊर्जा निकलती है, यानी कि यह ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है। तो जब भी अगर हम किसी शुद्ध ओजोन को कहीं पे रखते हैं तो अचानक वो ऑक्सीजन में परिवर्तित होने लगता है और अचानक ऑक्सीजन में परिवर्तित होने पर ऊर्जा निकलती है और ऊर्जा निकलने का मतलब है वहाँ पर आपको विस्फोट के रूप में दिखाई देगा। तो इसलिए जो शुद्ध ओजोन है वो अत्यंत विस्फोटक गैस है। तो ये था ओजोन का भौतिक गुण। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं ओजोन का रासायनिक गुण। तो यदि हम बात करें इसके पहले रासायनिक गुण की, तो ओजोन अपघटित होकर नवजात ऑक्सीजन यानी कि ऑक्सीजन परमाणु देती है।
अतः यह एक प्रबल ऑक्सीकारक के रूप में कार्य करती है। तो ओजोन की जितनी भी रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं वो इसी कारण होती हैं क्योंकि ओजोन एक प्रबल ऑक्सीकारक है और अपघटित होकर ऑक्सीजन परमाणु देता है। तो कैसे देता है, आइए इसकी अभिक्रिया को देखते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ओजोन अपघटित होकर डाइऑक्सीजन और ऑक्सीजन परमाणु बनाता है और ये जो ऑक्सीजन परमाणु है ये दूसरे पदार्थों का ऑक्सीकरण कराता है। और हम इस आधार पर कहते हैं कि ओजोन जो है वो एक प्रबल ऑक्सीकारक का कार्य करती है। तो आइए इसे हम उदाहरण के थ्रू समझते हैं। तो ओजोन सल्फाइड को सल्फेट में ऑक्सीकृत करती है। तो इसके लिए इक्वेशन देख सकते हैं, यहाँ पर PbS है यानी कि लेड सल्फाइड है। अब इसकी अगर हम अभिक्रिया ओजोन से कराते हैं तो बनता है लेड सल्फेट और ऑक्सीजन गैस यहाँ पर निकलती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रिएक्टेंट यानी कि अभिकारक की तरफ सल्फर की ऑक्सीकरण संख्या माइनस टू है और प्रोडक्ट की ओर प्लस सिक्स है और यहाँ पर ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि हो रहा है, यानी कि यहाँ पर सल्फर की ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि हो रही है, यानी कि हम कह सकते हैं कि सल्फर का ऑक्सीकरण हो रहा है। तो ये ऑक्सीकरण कौन करा रहा है? ये ऑक्सीकरण करा रहा है ओजोन। तो आइए मैं आपको इंटरेस्टिंग तरीके से बता रहा हूँ जिसके कारण ये जो रिएक्शन है आपके दिमाग में एकदम सेट हो जाएगा। तो ये अभिक्रिया कैसे होती है इसको समझते हैं। तो सबसे पहले जो ओजोन है वो डाइऑक्सीजन और नवजात ऑक्सीजन में टूट जाता है, यानी कि ऑक्सीजन परमाणु में टूट जाता है। अब ये जो नवजात ऑक्सीजन है ये लेड सल्फाइड से अभिक्रिया करता है और लेड सल्फाइड से अभिक्रिया करके बनाता है लेड सल्फेट, जैसा कि आप दूसरे रिएक्शन में देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सल्फेट के साथ चार ऑक्सीजन लिया है, इसलिए इस चार ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए यहाँ पर नवजात ऑक्सीजन के साथ हमने चार लिखा हुआ है, ठीक है। तो चार नवजात ऑक्सीजन लेड सल्फाइड में जुड़े और फॉर्मेशन हो गया लेड सल्फेट का। तो आइए इन दोनों अभिक्रियाओं को जोड़ते हैं। तो जब इन दोनों अभिक्रियाओं को जोड़ेंगे तो देखेंगे हमारा जो ऊपर वाला अभिक्रिया है उसमें नवजात ऑक्सीजन केवल एक है, जबकि नीचे वाले में चार है। तो इसको बराबर करने के लिए ऊपर वाले रिएक्शन में हम चार का मल्टीप्लाई करेंगे। तो जब हम ऊपर वाले रिएक्शन में फोर का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा रिएक्शन कुछ इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। Four O three, four O two और फोर नवजात ऑक्सीजन। नीचे वाले रिएक्शन को हम ऐसे ही रहने देंगे। तो देखेंगे कि जो रिएक्टेंट है और प्रोडक्ट है उसमें एक ही जैसे फोर ऑक्सीजन यानी कि नवजात ऑक्सीजन है, तो इन दोनों को हम एक दूसरे से कैंसिल कर देंगे यानी कि काट देंगे। और अब इस रिएक्शन को जोड़ेंगे तो देखेंगे PbS यानी कि लेड सल्फाइड, ओजोन फोर ओ थ्री ऊपर जो बचा हुआ है, ठीक है, और राइट साइड आप देख सकते हैं फोर ओ टू बचा हुआ है और P B S O four बचा हुआ है। तो नीचे जो हमारा रिएक्शन आया हुआ है आप देख सकते हैं ऊपर वाले रिएक्शन की तरह है। तो आइए एक और अभिक्रिया के द्वारा समझते हैं। तो ओजोन आयोडाइड को आयोडीन में ऑक्सीकृत करता है, यानी कि जब हम ओजोन की अभिक्रिया आयोडाइड से कराते हैं तो ये आयोडीन में ऑक्सीकृत हो जाता है। तो आप एनसीईआरटी बुक में कुछ इस तरह से रिएक्शन आप देखेंगे, ठीक है। तो इस रिएक्शन में आप देख सकते हैं कि रिएक्टेंट में है आयोडाइड, ठीक, जो कि ओजोन के साथ अभिक्रिया करके आयोडीन बनाया है।
तो आयोडाइड में आयोडीन की जो ऑक्सीकरण संख्या है वो है माइनस वन, जबकि आयोडीन में ऑक्सीकरण संख्या ज़ीरो है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि हुआ है, यानी कि आयोडाइड का आयोडीन में ऑक्सीकरण हुआ है। तो आप चाहे तो इस रिएक्शन को याद कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सिंपल तरीके से समझाऊँगा और मैं जो स्टेप बताऊँगा आप हमेशा के लिए याद कर सकते हैं, आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। बहुत सिंपल तरीका मैं बताऊँगा, जैसे मैंने पीछे आपको बताया था। तो आइए इसके रिएक्शन को देखते हैं। तो जैसा हमने पीछे देखा था कि ओजोन को जब अपघटित करते हैं तो डाई ऑक्सीजन और नवजात ऑक्सीजन में अपघटित हो जाता है। अब ये जो नवजात ऑक्सीजन है वो आयोडाइड के साथ अभिक्रिया करेगा। तो कैसे अभिक्रिया करेगा, आइए इसके लिए भी रिएक्शन देखते हैं। तो यहाँ पर हम आयोडीन को किसी मेटल के साथ लेंगे, यानी कि पोटेशियम आयोडाइड के साथ लेते हैं। तो के आई नवजात ऑक्सीजन से अभिक्रिया किया, यहाँ पर हमें जल की भी आवश्यकता पड़ेगी। तो इस अभिक्रिया में बना आयोडीन आई टू और साथ ही साथ इसके साथ बना के ओ एच। तो इन दोनों अभिक्रियाओं को जोड़ते हैं। तो ऐड करने से पहले ये जो नीचे वाला अभिक्रिया है इसको और भी क्लियर कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो यहाँ पर जो के आई है इसका हम नवजात ऑक्सीजन से क्रिया कराते हैं। तो जो नवजात ऑक्सीजन है वो आयोडाइड को आयोडीन में बदल देता है, यानी कि आई टू में बदल देता है। तो यहाँ पर हमने आयोडीन के दो अणु लिए हैं, इसलिए यहाँ पर हमने दो का मल्टीप्लाई किया हुआ है। के आई जो है हमने दो लिया हुआ है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो ऑक्सीजन है वो पोटेशियम के साथ जुड़कर के ओ बनाता है। तो के ओ कोई यौगिक तो है नहीं, ठीक है। तो के ओ कोई यौगिक नहीं है तो हम इसे किसमें बदलेंगे, के ओ एच में बदलेंगे। तो जब हम यहाँ पर के ओ एच में बदल रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हाइड्रोजन आ गया। अब हाइड्रोजन को हम बैलेंस कैसे करें, तो हम सभी जानते हैं कि जब ऑक्सीकरण या अपचयन अभिक्रियाएँ होती हैं तो वहाँ पर हम अपनी आवश्यकता अनुसार H plus ion, O H minus ion या फिर एच टू ओ लेते हैं। लेकिन यहाँ पर आयन विधि द्वारा तो हम संतुलित नहीं कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर हम क्या लेंगे, एच टू ओ लेंगे। तो समीकरण को संतुलित करने के लिए हम रिएक्टेंट साइड पर एच टू ओ लेते हैं। वैसे भी अधिकतर जो अभिक्रियाएँ होती हैं वो जलीय विलयन में होती हैं, तो इसलिए यहाँ पर भी हम एच टू ओ ले सकते हैं। तो आप जब एच टू ओ लेंगे तो कुछ इस तरह से हमारी अभिक्रियाएँ आएंगी। तो आप देख सकते हैं कि यह अभिक्रिया बैलेंस है, ठीक है ना। आप देख सकते हैं यहाँ पर एच टू दो है तो उस साइड भी आपको दो हाइड्रोजन देखने को मिलेगा। तो नीचे वाली जो अभिक्रिया है वो संतुलित अभिक्रिया है। अब इन दोनों अभिक्रियाओं को हम जोड़ते हैं तो यहाँ पर नवजात ऑक्सीजन यहाँ पे भी है, यहाँ पर भी है, यानी रिएक्टेंट और प्रोडक्ट दोनों तरफ है, तो इसको हम कैंसिल कर देंगे और बाकी जितने बचे हुए हैं उनको ऐड कर लेंगे। तो लेफ्ट का लेफ्ट साइड और राइट का राइट साइड। तो यहाँ पर हम ऐड करते हैं तो हम देख सकते हैं कि ये जो हमारी अभिक्रिया ही है नीचे वाली, वो ऊपर वाली अभिक्रिया की भांति है, लेकिन यहाँ पर आपको नीचे वाले रिएक्शन में पोटेशियम देखने को मिलेगा। तो अगर हम पोटेशियम को हटा दें तो पोटेशियम को हटाने पर जो अभिक्रिया मिलेगी वह ऊपर वाले अभिक्रिया की भांति मिलेगी। तो यदि हम पोटेशियम को हटाते हैं तो यहाँ पर आयोडाइड मिल जाएगा। बाकी इसके बाद के ओ एच के साथ जुड़ा है तो वहाँ पर भी हम पोटेशियम को हटा दें तो यहाँ पर ओ एच माइनस आयन मिलेगा। बाकी सभी जो अभिक्रियाएँ हैं यानी कि जो सभी यौगिक हैं वो सेम रहेंगे। तो यह अभिक्रिया आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। आइए एक और उदाहरण के थ्रू समझते हैं आयोडीन को ही लेकर।
तो पिछले वाले अभिक्रिया की भांति ओजोन आयोडाइड को आयोडीन में ऑक्सीकृत करता है। तो यहाँ पर भी देख सकते हैं आयोडाइड है, ओजोन है, परंतु यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो जल बना हुआ है, यहाँ पर जल इस बार प्रोडक्ट की ओर है, जबकि पिछले वाले रिएक्शन में वो रिएक्टेंट की ओर था। तो यह अभिक्रिया इस तरह भी हो सकती है। तो आप इस अभिक्रिया को भी याद कर सकते हैं, बहुत सिंपल है। पिछले वाले रिएक्शन को अगर देखें तो उसके कंपेयर में ये सिंपल है। तो यहाँ पर आयोडाइड को बैलेंस करने के लिए यहाँ पर आप हाइड्रोजन का प्रयोग करेंगे, जबकि पीछे हम लोगों ने पोटेशियम का यूज़ किया था। तो आइए देखते हैं कि कैसे ये रिएक्शन होगा। तो ओजोन को हम ब्रेक करते हैं डाई ऑक्सीजन में और ऑक्सीजन में, और यहाँ पर आयोडाइड के साथ हमने हाइड्रोजन को लिया हुआ है, ठीक है ना। फिर इससे हमने नवजात ऑक्सीजन की अभिक्रिया कराई। तो अभिक्रिया कराने के बाद आयोडीन और एच टू ओ का निर्माण हुआ। तो दोनों अभिक्रियाओं को आप देख सकते हैं। अब इन दोनों अभिक्रियाओं को चाहे तो हम जोड़ सकते हैं, तो आइए जोड़ते हैं। तो इन अभिक्रियाओं को हम सीधा जोड़ सकते हैं क्योंकि जो रिएक्टेंट साइड नवजात ऑक्सीजन है और प्रोडक्ट साइड ऑक्सीजन है वो बराबर है, ठीक है। तो इसको हम कैंसिल भी कर देंगे। तो जब हम इनको कैंसिल करेंगे तो कैंसिल करने के बाद जो हमारा बचा हुआ है रिएक्टेंट साइड रिएक्टेंट को लिखेंगे और प्रोडक्ट साइड प्रोडक्ट को लिखेंगे। तो कुछ इस तरह से हमारा रिएक्शन आएगा। तो यहाँ पर अगर हम हाइड्रोजन को चाहे तो हटा दें, हाइड्रोजन को हटाकर आयोडाइड के रूप में करेंगे तो हमारा जो नीचे वाला रिएक्शन है ऊपर वाले रिएक्शन की भांति हो जाएगा। तो नीचे वाला रिएक्शन को हम हाइड्रोजन हटाकर यहाँ पर आयोडाइड के फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं ताकि आपको कोई कन्फ्यूज़न ना हो। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगले वीडियो में हम ओजोन के उपयोग और इसकी संरचना के बारे में डिटेल से जानेंगे। तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं इस तरह की वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।